मोदी जी विदेश ये हत्रा बहुत करते हैं विदेश जाने का बड़ा शौक है उनको लगता ऐसा ही कि जैसे जीवन में कभी विदेश गए नहीं और जितनी भी हस्रत है इनी पांस साल के अंदर गत उन्हें सारी पूरी कर लें लेकिन उनके विदेश दोरे का देश पर कितना बड़ा बोज पड़ता है कभी हम लोगों ने आकलन किया है अब से दो साल पहले तक जो उनके विदेश दोरे थे उनका खर्च लगबग 11 अरब रुपे यानि 1100 करोड रुपे आया था और उसके बाद से तो और भी जादे वो कर चुके हैं और इतने हजार ये करोड रुपे जो इनके विदेश दोरे पर खर्च हुए हैं इमानदारी से अगर यही पैसा किसानों को दे दिया जाता तो उनको उनकी लागत का डेड़ गुना मुले निश्चित रुप से मिल गया होता जो 2022 में उनकी इंकम दुगनी करन अपने सारे सोर्सिस के माध्यम से उनको इखटा करते हैं और दिखाते हैं वह वही लूटते हैं और ये देश की जनता को दिखाना चाते हैं कि मोदी जी की कितनी बड़ी फॉलोइंग है लोग उनसे कितना प्यार करते हैं नमबर एक एक तो ये दिखाना चाते हैं और वहा ऐसा प्रदानमंत्री कभी देखा नहीं होगा जो अपनी पिछली सरकार की जाके वहाँ पर बुराई करता है दूसरी पार्टी की बुराई करता है आप अपनी बात कहें अपने काम कहें तो लगता है लेकिन दूसरे का आप जो बुराई कर रहे हैं वो किसी भी हालत में ठीक नहीं है और आप हर काम को वहां दिखाना चाहते हैं और उसका मीडिया में पिरचार करते हैं विदेशी दोरों के माद्यम से कि आपकी इतनी फॉलोविंगे लोग इतना पसंद करते हैं आपके कामों को इतना पसंद करते हैं लेकिन देश में आपके कामों को कितना फसंद किया जाता है तो मेरा तो सिर्फ इतना ही निविदन है कि मान्य मोधी जी अगर जरूरी है तो विदेश यात्रा करो और ये मेकिन इंडिया का जो आपने subject लिरक का है इसको छोड़ दो अब कुछ नहीं होने वाला चार साल में क्या होगा और विदेशी दोरों पर जितना पैसा खर्च करते हो इसे देश की भोली भाली जनता की भलाई के लिए खर्च करो तो जादे देश की जनता का भला होगा